हेलो एवरीवन, सभी को गुड इवनिंग। मैं इंजीनियर Devendra Kumar अपने इस यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। कौन से चैनल की बात कर रहा हूं मैं? अपने इस चैनल की, जिसका इंजीनियर Dev Sir NITian की वेक्टर क्लासेस नाम के चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को ऐड करें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि उनको भी क्वालिटी एजुकेशन मिल सके। आज का टॉपिक है राजस्थान के प्रमुख त्योहार। वैसे तो राजस्थान त्योहारों के लिए बहुत फेमस है, बहुत सारे त्योहार मनाए जाते हैं। तो मैं शुरुआत करना चाहूँगा इस क्विज का, राजस्थान के प्रमुख त्योहार का। तो पहले एक छोटी सी राजस्थानी कहावत मैं आपको बताता हूँ कि तीज त्योहारा री बावड़ी ले डूबी गणगौर। तीज त्योहारा री बावड़ी ले डूबी गणगौर। इसका मतलब ये है कि तीज जो होती है श्रावण शुक्ल तृतीया को, तीज होती है श्रावणी तीज, उससे तो इन राजस्थान में त्योहारों की शुरुआत होती है। भारत में भी वैसा ही होता होगा, लेकिन मैं बात राजस्थान की कर रहा हूँ इसलिए राजस्थान का नाम ले रहा हूँ। त्योहार की शुरुआत श्रावणी तीज को, श्रावण शुक्ल तृतीया को होती है। तो कहते हैं कि तीज त्योहार री बावड़ी ले डूबी गणगौर, मतलब गणगौर के दिन खत्म हो जाते हैं त्योहार। गणगौर कब होती है? चैत्र शुक्ल तृतीया को, उस दिन त्योहारों का अंत हो जाता है। फिर कुछ दिन त्योहार नहीं आता है, फिर वापस श्रावण माह की तृतीया, शुक्ल तृतीया से त्योहार स्टार्ट होते हैं। तो त्योहारों का स्टार्ट होता है कब से? श्रावण शुक्ल तृतीया से, ये श्रावणी तीज से लेके गणगौर पे खत्म हो जाता है। गणगौर कब होती है? चैत्र शुक्ल तृतीया को। चैत्र शुक्ल तृतीया से लेके श्रावण शुक्ल द्वितीया तक कोई त्योहार नहीं आता, फिर तृतीया को त्योहार आता है। तो ये कहावत एक बार फिर बताना चाहूं, तीज त्योहारा री बावड़ी ले डूबी गणगौर, मतलब गणगौर त्योहारों को ले डूबी, मतलब वहां पे त्योहार खत्म हो गए। दोस्तों अपन शुरुआत कर रहे हैं अपनी क्विज को। आज बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस होंगे, ये सारे मैं बहुत जानकारियां दूंगा, लगभग आपके 50 से 60 70 क्वेश्चन आज हो जाएंगे। आप ये मेरी बातें ध्यान से सुनोगे, बहुत चीजों के साथ मैं आपको जानकारी दूंगा दोस्तों। तो आप ज-, ज्यादा से ज्यादा आंसर देवें और सुने, आज की क्लास बहुत ध्यान से सुने दोस्तों। यमराज की पूजा करने का प्रचलन निम्न में से किस त्योहार को है? मतलब एक त्योहार है जब यमराज की पूजा की जाती है। यमराज कौन? वो यमराज सब जानते हो ना, अपने को भी कभी लेने आएगा यमराज, है ना। अ, ये यमराज की पूजा करने का प्रचलन निम्न में से किस त्योहार को? बहुत लेट आएगा दोस्तों, अभी नहीं आएगा, मतलब जब अंतिम समय में जो यमराज, वही यहाँ जो आप सोच रहे हो, तो यमराज की पूजा कब की जाती है?
सांझी को, बछ बारस को, दशहरा को या धनतेरस को? दोस्तों जल्दी से जल्दी बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। यमराज की पूजा कब की जाती है दोस्तों? तो मैं आपको बताना चाहूँ कि इसका आंसर जल्दी से जल्दी आप कमेंट में करें दोस्तों, कमेंट करें कि इसका आंसर क्या होगा। ये त्योहार वैसे तो ये पुरुषों या लड़कों का भी अच्छा होता है, लेकिन ये लड़कियों या महिलाओं का नॉलेज बहुत ही अच्छा होता है त्योहारों पे। तो जल्दी से जल्दी मैं आपके कमेंट चाह रहा हूँ। यमराज की पूजा दोस्तों की जाती है धनतेरस को। डी ऑप्शन जिसने भी दिया है उसका सही जवाब है दोस्तों धनतेरस यहाँ पे होगा। अब मैं बताना चाहूंगा धनतेरस की कुछ खास बातें, ताकि आज अपन टारगेट रहेगा कि इन 20 क्वेश्चनों के अंतर्गत 60 से 70 क्वेश्चन करें। तो देखो धनतेरस को क्या हुआ था, एक तो अपना जो वैद्य था धन्वंतरी, धन्वंतरी का नाम सुना होगा आपने, जो धन्वंतरी की चिकित्सा पद्धति चलती थी पहले, तो वो धन्वंतरी था, उसका जन्म दिवस धनतेरस को आता है, इसीलिए धनतेरस और धन्वंतरी धन धंधे को मिल रहा है। धन्वंतरी का जन्मदिन आता है, पहली बात। दूसरी बात बताना चाहूं तो धनतेरस को अपन नए बर्तन खरीदते हैं, नए बर्तन खरीदते हैं, नए गाड़ियां लाते हैं। धनतेरस को नई चीजों का घर में आगमन उस दिन शुभ माना जाता है। ये धनतेरस होती कब है दोस्तों? ये होती है कार्तिक कृष्ण तेरस को, है ना, त्रयोदशी को। कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी को धनतेरस आता है। धनतेरस को बड़ा ही शुभ माना जाता है दोस्तों। धनतेरस को बर्तन खरीदना, गाड़ी खरीदना, बहुत से नए सामान खरीदना धनतेरस को शुभ माना जाता है। इस दिन धन्वंतरी का जन्मदिन है और इसी दिन यमराज की पूजा की जाती है दोस्तों। तो आपका ये अब अपने बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। इसका डी सही आंसर था दोस्तों। अगला प्रश्न और आया दोस्तों, देखिए वासंतीय नवरात्र किस माह में आते हैं? वासंतीय या बसंतीय एक ही बात है दोस्तों, बसंतीय भी कह सकते हैं इसको, बसंतीय या वासंतीय। वासंतीय नवरात्र या बसंतीय नवरात्र किस माह में आते हैं, मतलब किस महीने में आते हैं? चैत्र माह में, मास मतलब महीना होता है, चैत्र मास में, अश्विन मास में, अश्विन या अश्विन एक ही बात है, फाल्गुन मास में या कार्तिक मास में। दोस्तों जल्दी से जल्दी कमेंट करें कि वासंतीय नवरात्र किस माह में आते हैं। तो तब तक मैं आपको बताऊं कि नवरात्र वैसे तो अभी जानकारी देता हूं, पहले इसका आंसर बता देता हूं दोस्तों। चैत्र इसका सही आंसर होगा। चैत्र महीने में वासंतीय या बसंतीय नवरात्र मनाए जाते हैं। तो ए ऑप्शन जिसने भी करेक्ट आंसर दिया है, मैं बीच में जानकारी आज इसलिए नहीं बता पा रहा हूं क्योंकि आप सुनने में दिक्कत नहीं हो, तो जैसे मैं बीच में बताता हूं तो आप कमेंट करने में रह जाता हूं, इसलिए मैं उत्तर बता के अब जानकारी दे रहा हूं। देखो बात करूं मैं नवरात्रों की दोस्तों, तो नवरात्र देखे तो साल में चार बार मनाए जाते हैं। सर हम तो दो बार ही जानते हैं, सर चार बार कौन से मनाए जाते हैं? ऐसे पूछते हैं कि हिंदू नवरात्र कितनी बार मनाते हैं साल में, तब दो बार सही है, वो दो बार कहना गलत नहीं है। लेकिन दो प्रकार के नवरात्र जो हिंदू द्वारा मनाए जाते हैं उनको शक्तिपीठ नवरात्र कहते हैं। और दो बार ऐसे नवरात्र हो जाए तो तांत्रिकीय तांत्रिक नवरात्र होते हैं, तांत्रिक मनाते हैं, तांत्रिक नवरात्र होते हैं, ये शक्तिपीठ ये मुख्य होते हैं, दो प्रकार, दो बार मनाए जाते हैं। ये देखें तो ये नवरात्र जो शक्तिपीठ नवरात्र हैं वो चैत्र महीने में और आश्विन महीने में, अश्विन महीने में मनाए जाते हैं दोस्तों। और जो तांत्रिक नवरात्र हैं दो बार, वो आषाढ़ और माघ महीने में मनाए जाते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँ तो ये चार बार मनाए जाते हैं, लेकिन चार बार ऑप्शन नहीं होता है तो दो बार करेक्ट होगा, क्योंकि ये शक्तिपीठ नवरात्रों को ही नवरात्रों की सही संख्या दी जाती है। ये तो गुप्त नवरात्र होते हैं। जो तांत्रिक ये नवरात्र होते हैं दोस्तों, ये शक्तिपीठ, ये दो, ये गुप्त नवरात्र होते हैं, गुप्त रखा जाता है इनको, तांत्रिक ही होता है तो ये नहीं होते, दो ही नवरात्र अपन गिने जाते हैं, चैत्र मास में एक आश्विन माह में। तो ये दोस्तों मैंने नवरात्रों के बारे में जानकारी बताई आपको। अब दोस्तों अगला प्रश्न आपके बीच में, सावन मास की पूर्णिमा को किस त्योहार मनाया जाता है? सावन मास की पूर्णिमा को कौन सा त्योहार मनाया जाता है? क्या क्या है अगला प्रश्न? अगला प्रश्न है श्रावण मास की पूर्णिमा को कौन सा त्योहार मनाया जाता है? शरद पूर्णिमा, दीपावली, होली या रक्षाबंधन? दोस्तों जल्दी से जल्दी उत्तर देवें कि श्रावण मास में, सावन मास की पूर्णिमा को, है ना, ऐसे बोलते हैं ना, सावन की पूनम, श्रावण मास की पूर्णिमा को निम्न में से कौन सा त्योहार मनाया जाता है दोस्तों? Option A Sharad Purnima, option B Deepawali, option C Holi, option D Rakshabandhan. तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, इस दिन रक्षाबंधन मनाया जाता है। अब रक्षाबंधन के बारे में जानकारी सुनो। डी ऑप्शन करेक्ट है, जिसने भी सही आंसर दिया है उसका सही जवाब है, जो आंसर दिया है उसका सही जवाब है। अब दोस्तों मैं रक्षाबंधन के बारे में थोड़ा जानकारी हम बताना चाहूँ। ये पहली बात तो श्रावण मास की पूर्णिमा को मनाया जाने वाला त्योहार है। इस दिन बहनें अपने भाई के राखी बांधती है, राखी रक्षाबंधन को राखी बांधती है, अपने भाई को राखी बांधती है, एक सूत्र धागा मोली और राखी बांधती है, जिसका अर्थ होता है कि ये धागे से उनकी सहायता, उसकी रक्षा के लिए धागा बांधा जाता है दोस्तों। इस इस दिन भाई को नारियल देती है, है ना, नारियल देती है, तो इस पूर्णिमा को नारियल पूर्णिमा भी कहा जाता है। श्रावण मास की पूर्णिमा को नारियल पूर्णिमा कहा जाता है दोस्तों, नारियल पूर्णिमा भी कहा जाता है। और मैं बताऊं कि इस दिन अमरनाथ होता है ना, अमरनाथ जगह, अमरनाथ में, अमरनाथ में बर्फ का शिवलिंग बनता है, बर्फ का शिवलिंग बनता है इस दिन, है ना। और एक और बात बताऊं कि रक्षाबंधन के दिन जैसे अपना ये घर है तो घर के द्वार पर श्रवण कुमार के चित्र बनाए जाते हैं। तो रक्षाबंधन का ये फेमस चीजें मैंने बताई है दोस्तों। अपन बढ़ते हैं, आज त्योहार पूरी तरह से आपके अच्छे हो जाएंगे, है ना। अब अगला प्रश्न दोस्तों आपके बीच में आ चुका है कि श्री कृष्ण, श्री कृष्ण के भ्राता, श्री कृष्ण के भाई बलराम जी का जन्मोत्सव हल षष्ठी, हल षष्ठी मतलब इनको छोड़ दो, ये नहीं पता है तो भी छोड़ दो, हल षष्ठी कब मनाया जाता है? मतलब या तो बता दो बलराम जी का जन्मोत्सव, जन्मोत्सव है ना, जन्म कब मनाया जाता है, या फिर हल षष्ठी कब मनाई जाती है? हल षष्ठी होती है उस दिन, तो षष्ठी तो सब में ही है सर, तो आप बताओ हल षष्ठी कब होती है या बलराम जी का जन्मदिन कब होता है? श्रावण शुक्ल षष्ठी को, श्रावण कृष्ण षष्ठी को, भाद्रपद शुक्ल षष्ठी को, भाद्रपद कृष्ण षष्ठी को। दोस्तों जल्दी से जल्दी कमेंट करें कि इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर होगा भाद्रपद कृष्ण षष्ठी दोस्तों, भाद्रपद कृष्ण षष्ठी इसका डी ऑप्शन आंसर होगा। जिसने भी डी दिया है उसका सही जवाब है दोस्तों। अपन चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। ये आपको बहुत अच्छे से बहुत जनों को पता होगा, निम्न में से कौन सा त्योहार कार्तिक मास में नहीं मनाया जाता है? जो कार्तिक मास में नहीं मनाया जाता, करवा चौथ नहीं है, करवा चौथ है। अया अहा अहाई अष्टमी है, शरद पूर्णिमा है, ये सतत नहीं है, शरद पूर्णिमा है, शरद पूर्णिमा, शरद पूर्णिमा। ये रूप चतुर्दशी है, रूप चतुर्दशी। तो बताइए दोस्तों कौन सा त्योहार कार्तिक माह में नहीं मनाया जाता है? कौन सा त्योहार कार्तिक माह में नहीं मनाया जाता है? तो दोस्तों यहाँ पे उत्तर होगा शरद पूर्णिमा। ये सतत नहीं है, शरद है, शरद पूर्णिमा है जो आश्विन की पूर्णिमा को मनाया जाता है, आश्विन की पूर्णिमा को मनाया जाता है। बात करूं करवा चौथ के लिए, जो अपने पति की लंबी आयु के लिए औरतें व्रत करती है, है ना, तो वो करवा चौथ मनाती है उस दिन, है ना, तो वो पूजा करती है शाम को, है ना, तो उसमें वो कब मनाई जाती है दोस्तों? वो कृष्ण चतुर्थी को मनाई जाती है, कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को मनाई जाती है। आहाई अष्टमी की बात करूं तो ये भी अष्टमी को मनाई जाती है कार्तिक माह के। रूप चतुर्दशी की बात करूं तो ये भी कार्तिक के कृष्ण पक्ष के चतुर्दशी को मनाया जाता है, रूप चतुर्दशी। तो एक शरद पूर्णिमा है जो इस दिन नहीं मनाया जाता, शरद पूर्णिमा आश्विन पूर्णिमा को मनाया जाता है दोस्तों। तो यहाँ पे सी ऑप्शन होगा, जिसने भी सी ऑप्शन आंसर दिया उसका सही जवाब है दोस्तों। अब बढ़ते हैं दोस्तों अपन क्वेश्चन नंबर छह की तरफ, अपने क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। सिक्स क्वेश्चन है, किस तिथि को लोक देवता गोगा जी की पूजा की जाती है? आपको बता दूं कि लोक देवता गोगा जी की पूजा गोगा नवमी को की जाती है। तो आप इनमें से बताइए, देखो ये तो कट गया तृतीया वाला, तो पढ़ो ही मत ऑप्शन। ये आश्विन शुक्ल तृतीया तो पढ़ना ही नहीं है, क्योंकि तृतीया को नहीं, मैंने कहा गोगा नवमी यानी नवमी होगी तो तीन जगह नवमी है दोस्तों, तो तीन जगह नवमी है, तो बताओ कौन सी, श्रावण कृष्ण, भाद्रपद कृष्ण या भाद्रपद शुक्ल? जल्दी से जल्दी बताइए दोस्तों, गोगा नवमी कब मनाई जाती है? मतलब लोक देवता गोगा देव, लोक देवता गोगा जी की पूजा कब गोगा नवमी को होती है? गोगा नवमी होती है दोस्तों भाद्रपद कृष्ण नवमी को, गोगा नवमी के नाम से मन, जाना जाता है इसको। गोगा नवमी के दिन गोगा जी की पूजा होती है दोस्तों। अब मैं बताऊं कि गोगा जी को गोगा नवमी के दिन, गोगा जी का गोगा नवमी के दिन एक फेमस मेले लगते हैं। एक तो लगता है ददरेवा में, ददरेवा, ददरेवा है दोस्तों चूरू में, अपना राजस्थान का चूरू डिस्ट्रिक्ट है ना, जो सबसे ठंडा सबसे गर्म वही पड़ता है, वही सबसे गंदा सिटी भी है, है ना, ददरेवा चूरू में। और बात करूं दोस्तों तो अगला है गोगा मेड़ी में, गोगा मेड़ी, गोगा मेड़ी, गोगा मेड़ी पड़ता है दोस्तों हनुमानगढ़ में। गोगा मेड़ी और ददरेवा चूरू में गोगा नवमी के दिन गोगा जी का मेला लगता है।
अब अपन आते हैं अपने दूसरे अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सात, वर्ष में दो बार मनाया जाने वाला हिंदू त्योहार कौन सा है? वर्ष में दो बार मनाया जाने वाला हिंदू त्योहार कौन सा है? तो देखो दशहरा एक ही बार मनाया जाता है, गणगौर एक ही बार मनाया जाता है, होली एक ही बार मनाया जाता है, नवरात्रा दो बार मनाया जाता है। एक तो चैत्र महीने में, एक आश्विन महीने में। सर चार बार बता रहे थे, दो गुप्त नवरात्रे होते हैं, तांत्रिक नवरात्रे, तो उसको गिना नहीं जाता। मैंने कहा सामान्यतः दो बार मनाया जाता है, तो ये नवरात्रे उत्तर होगा, बाकी सब एक बार, तो ये आराम से आप ऑप्शन कमेंट कर सकते थे। अब बात करें दोस्तों, एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आया है, ये मैंने पूछ रखा है पहले के क्विजों में, इसका थोड़ा अलग प्रश्न। शिव और गौरी की पूजा किस त्योहार का प्रतीकात्मक स्वरूप है? मतलब किस दिन शिव और गौरी की पूजा की जाती है दोस्तों? शिव और गौरी की पूजा गोपाष्टमी को, मकर संक्रांति को, गणगौर को या पीपल पूर्णिमा को? दोस्तों जल्दी से जल्दी इसका कमेंट करें कि क्या आंसर होगा। इस दिन किसकी, शिव और गौरी की पूजा किस त्योहार पे की जाती है? इसका आंसर होगा गणगौर। सर आपने तो शिव और पार्वती बताया था सर, गौरी को पार्वती भी कहा जाता है, पार्वती को गौरी भी कहा जाता है। देखो गणगौर में गण का मतलब होता है, गण का मतलब होता है ईश्वर, ईश्वर या शिव। तो यहाँ से ये शिव जी आगे, ये शिव जी आगे। अब गौर, गौर मतलब गोरी, गोरी, गौर मतलब गोरी, गोरी, गौरी, इनके नाम बता रहा हूं, गौरी या पार्वती, सब इन्हीं के नाम थे। तो शिव और गौरी कह दो, शिव और गौरी कह दो, शिव और पार्वती कह दो, इस दिन पूजा गणगौर के दिन होती है। सी ऑप्शन करेक्ट है, जिसने भी सी ऑप्शन दिया है उसका सही जवाब है दोस्तों। अपन बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर दोस्तों। अगला प्रश्न अपने बीच में आ रहा है कि राजस्थान में तुलसी विवाह की परंपरा किस तिथि की एकादशी को निभाई जाती है? तुलसी विवाह की परंपरा मतलब तुलसी का, उस दिन तुलसी का विवाह हुआ था किससे? तुलसी का विवाह हुआ था शालिग्राम से, शालिग्राम से। और ऐसा माना जाता है कि देव सोने के बाद उसी दिन देव उठते हैं, है ना। तो उस दिन से विवाह, तुलसी विवाह की परंपरा मतलब उस दिन से तुलसी का विवाह हुआ था, उस दिन तुलसी और शालिग्राम का विवाह हुआ था, उस दिन से हिंदुओं में, हिंदू में उस दिन से विवाह प्रारंभ हो जाते हैं। अभी देखो, अभी विवाह नहीं हो रहे हैं, मतलब अभी देव सोए हुए हैं, अभी विवाह नहीं होता हिंदुओं में, तो वो विवाह कब से प्रारंभ हो जाएगा दोस्तों? राजस्थान में तुलसी विवाह परंपरा किस तिथि की एकादशी को मनाया जाता है? जल्दी से जल्दी कमेंट करें दोस्तों। तो दोस्तों इसका आंसर होगा देव उठनी ग्यारस। उस दिन देव उठ जाते हैं, उसके बाद आप शादियां का वो सीजन आने लगता है। वो कब होती है? ये आषाढ़, आषाढ़ शुक्ल एकादशी को, आषाढ़ शुक्ल एकादशी को, एकादशी को दोस्तों ये देवउठनी ग्यारस मनाई जाती है। इस दिन तुलसी का विवाह शालिग्राम से संपन्न हुआ था, तुलसी विवाह की परंपरा हुई थी।
अगला क्वेश्चन अपने बीच में आ चुका है दोस्तों, गणेश चतुर्थी कब मनाई जाती है? गणेश चतुर्थी किस दिन मनाई जाती है? श्रावण शुक्ल चतुर्थी, श्रावण कृष्ण चतुर्थी, भाद्रपद शुक्ल भाद्रपद कृष्ण चतुर्थी। जल्दी से जल्दी दोस्तों ऑप्शन कमेंट करें। तो ये मनाई जाती है दोस्तों भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को, भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को ये आंसर होगा दोस्तों सी ऑप्शन, भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को गणेश चतुर्थी मनाई जाती है, है ना। तो इस दिन बहुत गणेश चतुर्थी को गणेश जी के मेले भी बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न आपके बीच में है दोस्तों, किस किस क्षेत्र में, किस क्षेत्र में चैत्र शुक्ल पंचमी को गणगौर, गुलाबी गणगौर मनाई जाती है? चैत्र शुक्ल पंचमी को गुलाबी गणगौर मनाई जाती है दोस्तों, बताइए कोटा में, बूंदी में, नाथद्वारा में, जयपुर में। दोस्तों जल्दी से जल्दी बताइए कि गुलाबी गणगौर कहाँ मनाई जाती है? गुलाबी गणगौर। देखो दोस्तों, और मैं बता दूं कि इस दिन केवल गौर गोरी की सवारी निकाली जाती है बिना ईसर के, मतलब बिना शिव के गोरी की सवारी भी वहां पे निकाली जाती है, मतलब बहुत फेमस है वहां की सवारी, अकेली गोरी की सवारी निकाली जाती है, ईसर मतलब शिव की नहीं निकाली जाती। तो दोस्तों ऑप्शन होगा नाथ द्वारा। बहुत जनों ने गुलाबी को देख के गुलाबी नगरी जयपुर आंसर दिया होगा, लेकिन वो गलत जवाब है। नाथ द्वारा सही आंसर होगा, जहां गुलाबी गणगौर मनाई जाती है चैत्र शुक्ल पंचमी को, और वहां पे नाथ द्वारा में ओनली गोरी की सवारी निकाली जाती है, गोरी की सवारी के लिए भी फेमस है नाथ द्वारा। अगला प्रश्न आपके बीच में आ चुका है दोस्तों, उजली तीज किस जिले में मनाई जाती है? उजली तीज किस जिले में मनाई जाती है? वैसे तो थोड़ी मोड़ी सब जगह मनाई जाती है, लेकिन उजली तीज फेमस रूप से कहाँ पे मनाई जाती है? अलवर में, ब्यावर में, कोटा में, बूंदी में। जल्दी से जल्दी दोस्तों ऑप्शन अपना कमेंट करें कि उजली तीज किस जिले में मनाई जाती है। तो इसका सही ऑप्शन होगा दोस्तों बूंदी। बूंदी जिले में, बूंदी जिले में उजली तीज का फेमस त्योहार मनाया जाता है दोस्तों। अगला अपन बढ़ते हैं कि होली का त्योहार किस माह में आता है। ये तो सब बता सकते हैं, जल्दी से जल्दी कमेंट करें कि होली का त्योहार किस माह में मनाया जाता है। होली माघ में आती है, फाल्गुन में आती है, भाद्रपद में आती है, पौष में आती है। जल्दी से जल्दी बताइए दोस्तों होली का त्योहार कब मनाया जाता है, जल्दी से जल्दी कमेंट करें दोस्तों। होली का त्योहार फागुन में मनाया जाता है। कब? फागुन की पूर्णिमा को, पूर्णिमा को मनाया जाता है। पूर्णिमा, फागुन की पूर्णिमा को होली का त्योहार मनाया जाता है, जिस दिन होली का दहन किया जाता है, है ना। तो वो बहुत परंपराओं के साथ होती है। उसमें कुछ एक खेजड़ी का वृक्ष या एक तना, एक छोटी सी डाली का, काट के उसमें अंदर लगा दी जाती है, फिर उसको निकालते हैं कि प्रहलाद को बचाते हैं, होलिका का दहन कर देते हैं। उसमें अपने बहुत चीजें बनाई जाती है होलिका को, है ना। और अपने गेहूं और जो होते हैं उनके वो मोडले बनाए जाते हैं, मारवाड़ी में मोडले कहा जाता है दोस्तों, जिनको उस दिन मोडले को सेक कर खाते हैं, मतलब आग में थोड़ा जलाकर उसको थोड़ा पकाकर गेहूं के दानों को खाते हैं दोस्तों।
अगला दोस्तों, दशहरा मेला, दशहरा पर दशहरा पर किस वृक्ष की पूजा की जाती है? मतलब दशहरा त्योहार है, उस दिन किसकी पूजा की जाती है? पीपल की, नीम की, खेजड़ी की, तुलसी की। दशहरा के दिन आपको याद आ रहा होगा रावण की पूजा होती है, मतलब रावण को पूजा क्या, उसका पूजा अंतिम संस्कार हो जाता है। दशहरा के दिन राम ने रावण का वध किया था, तो इसलिए वो दशहरा कहा जाता है, है ना, दशहरा। लेकिन उसमें पूजा भी जाता है एक पेड़ को, वो बता रहा हूँ। रावण को तो मारा जा मारा गया था, पूजा किसको जाता है आपको बता दूं, खेजड़ी को पूजा जाता है दोस्तों। दशहरा के अवसर पर दशहरा को, खेजड़ी को पूजा जाता है दोस्तों। दशहरा का फेमस मेला लगता है, आपको देखो अलग जानकारियां दे रहा हूँ। दशहरा का फेमस मेला लगता है जो कोटा में लगता है दोस्तों। कोटा में दशहरा का फेमस मेला लगता है कोटा में, तो आपको कभी टाइम हो तो दशहरे का टाइम कोटा जरूर जाइएगा, बहुत फेमस मेला है, बहुत अच्छा लगता है, मैंने बहुत बार देखा है दोस्त। और एक चीज बताऊं, दशहरा के दिन लीलटांस, लीलटांस पक्षी होता है, लील, लीलटांस एक पक्षी होता है, लीलटांस, इसको देख ले तो शुभ माना जाता है। जैसे जैसे बता, बताया जाता है कि अक्षय तृतीया को, अक्षय तृतीया को जिस दिन आखा तीज होता है, अबूझ सावा होता है, उस दिन अपन छिपकली को देख ले तो बहुत शुभ माना जाता है। करणी माता के मंदिर में यदि चूहे देख ले तो शुभ माना जाता है। उसी प्रकार से दशहरा के दिन यदि लीलटांस पक्षी को देख ले तो बहुत शुभ माना जाता है। अब दोस्तों अगला प्रश्न, ये थोड़ी कंट्रोवर्सी इस प्रश्न में आपको आ सकती है, लेकिन फिर भी अपन बात करते हैं, गणगौर का त्योहार कितनी अवधि तक मनाया जाता है? चौदह दिन, अठारह दिन, पंद्रह दिन, बारह दिन, कितनी अवधि होती है? टोटल अवधि बतानी है, टोटल अवधि बतानी है दोस्तों। तो इसमें क्या आंसर होगा दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूं, वैसे तो गणगौर की पूजा सोलह दिनों तक की जाती है सर, सोलह तो आंसर ऑप्शन ही नहीं है सर, तो आपका ये प्रश्न गलत हो गया सर। जब सोलह ऑप्शन नहीं हो तो क्या करना है मैं बताऊं, जब सोलह यहाँ ई ऑप्शन होता सोलह, तो सोलह सही आंसर होता। गणगौर का त्योहार सोलह दिनों तक मनाया जाता है, सोलह दिन गणगौर की पूजा की जाती है, है ना। पूजन सोलह दिन तक चलता है। पूजन कब से कब तक चलता है? चैत्र कृष्ण तृतीया तक, चैत्र कृष्ण तृतीया से चैत्र शुक्ल तृतीया को चलता है, तो पंद्रह दिन और दो तीज तीज दो बार आगे तो एक बार गिना, सोलह दिन तक पूजन होता है दोस्तों। लेकिन वो चैत्र प्रतिपदा को, चैत्र प्रतिपदा मतलब एकम को, प्रतिपदा को ये अनाउंस होता है, अनाउंस होता है कि मैं गौर का पूजन करूंगी। कोई भी महिला जब गौर का, गणगौर का पूजन करती है तो चैत्र प्रतिपदा को उसको अनाउंस करना पड़ता है। चैत्र प्रतिपदा को वो उस दिन स्टार्ट कर देती है अपनी प्रिपरेशन। तो सोलह दिन तो पूजन प्लस चैत्र प्रतिपदा और द्वितीया को, प्रतिपदा को अनाउंस होने के बाद दो दिन वो माना जाता है, सोलह प्लस दो ये अट्ठारह दिन। बी एफ, बी ऑप्शन जिसने आंसर दिया उसका सही जवाब है। गणगौर वैसे तो सोलह दिनों तक पूजा जाता है दोस्तों, लेकिन दो दिन पहले अनाउंस किया जाता है तो वो उसी की अवधि में गिना जाता है। तो सोलह ऑप्शन नहीं हो तो अट्ठारह कमेंट करें और मतलब आंसर भरें दोस्तों, और सोलह हो तो डायरेक्ट सोलह लिखें।
अब देखो छठ से पूर्व किस देवता की पूजा की जाती है? छठ से पूर्व, षष्ठी से पूर्व किस देवता की पूजा की जाती है? जल्दी से जल्दी कमेंट करें दोस्तों। तो यहाँ पे आंसर होगा सूर्य भगवान की, सूर्य की पूजा छठ से पूर्व की जाती है दोस्तों। तो ये सी ऑप्शन जिसने भी आंसर दिया उसका सही जवाब है। अगला दोस्तों बताइएगा कि मरु उत्सव किस जिले में मनाया जाता है? मरु उत्सव किस जिले में मनाया जाता है? जैसलमेर में, बाड़मेर में, बीकानेर में या चूरू में? दोस्तों जल्दी से जल्दी ये आंसर बताएं कि मरु उत्सव किस जिले में मनाया जाता है। आपको बताऊं ये इसका आंसर होगा दोस्तों जैसलमेर। इसको मरु उत्सव मनाया जाता है, इसको मरु प्रदेश भी कहते हैं, है ना, मरुस्थल का भाग है, एक मरु प्रदेश भी कहा जाता है। मरु उत्सव जैसलमेर में बताया जा, बनाया मनाया जाता है। जिसने भी ए ऑप्शन उत्तर कमेंट किया उसका एकदम बिल्कुल सही जवाब है दोस्तों। अगला देखिए दोस्तों, तारकिन का उर्स मेला कहाँ लगता है, किस जिले में लगता है? ये एक त्योहार की तरह ट्रीट कर रहे हैं, मेले हैं तो मेले का प्रश्न आ गया दोस्तों। तारकिन का उर्स मेला, तारकिन की दरगाह है, वहीं पे तारकिन के उर्स का मेला लगता है। अब दोस्तों बताइए ये कहाँ पे लगता है? नागौर में, बांसवाड़ा में, झालावाड़ में, झुंझुनू में? कहाँ पे तारकिन का उर्स मेला लगता है दोस्तों? इन ऑप्शनों के अनुसार बताने हैं दोस्तों, ऐसे नहीं कि सर और जगह है वो तो ऑप्शन में ही नहीं है। इन ऑप्शनों के अनुसार तारकिन का उर्स मेला कहाँ लगता है? वैसे तारकिन की दरगाह जहाँ पे है वहीं पे तारकिन का उर्स मेला लगता है, फेमस है। आप बताइए तो ये ऑप्शन होगा दोस्तों नागौर। ए ऑप्शन जिसने भी कमेंट किया उसका सही जवाब है नागौर में तारकिन की दरगाह है, उस दरगाह में तारकिन का उर्स का मेला लगता है दोस्तों, उर्स या मेला। प्राय मुस्लिम समाज के लोग इस उर्स के मेले में सर्वाधिक भाग लेते हैं। भाग तो सभी लेते हैं दोस्तों, लेकिन वो सर्वाधिक संख्या में भाग लेते हैं। श्रावणी तीज कब मनाई जाती है दोस्तों? श्रावणी तीज, अब देखो श्रावणी तीज मनाने के लिए दोस्तों श्रावणी श्रावण में होगी तो ये भाद्रपद कृष्णा कट गया और ये श्रावणी पूर्णिमा भी कट गया, क्योंकि पूर्णिमा के दिन तीज तो तीन को मनाई जाती है श्रावणी तीज। अब आपको बताना यह है कि श्रावणी तीज शुक्ल पक्ष में मनाई जाती है कृष्ण पक्ष में। ए या सी में से एक ऑप्शन होगा दोस्तों। यहाँ पे ये फिफ्टी फिफ्टी आ गया, आपने कौन बनेगा करोड़पति खेला होगा तो उसमें फिफ्टी फिफ्टी आता है, ये फिफ्टी फिफ्टी वाला भाग आ गया कि श्रावणी शुक्ला या श्रावणी कृष्णा, ए या सी। तो आप कमेंट करें जल्दी से जल्दी दोस्तों, इसमें तो तुक्का भी मार दो। तो ये श्रावणी शुक्ला को, श्रावणी शुक्ल तृतीया को श्रावणी तीज मनाई जाती है दोस्तों। जब भी फिफ्टी फिफ्टी हो तो दोस्तों उस प्रश्न को अटेम्प्ट मार देना चाहिए। दो ऑप्शन आपको कंफ्यूजन हो तो ऑप्शन इतनी सी रिस्क ले लेनी चाहिए। अब ये लास्ट प्रश्न अपने बीच में आया दोस्तों, गणेश चतुर्थी कब मनाई जाती है? ये मैंने पहले भी बताया, क्वेश्चन को रिपीट किया, थोड़ा सा चेंज करके दोस्तों जल्दी से जल्दी बताइए कि चतुर्थी को तो मनाया जाता है, ये तो मैंने भी दे दी, लेकिन भाद्रपद शुक्ला को मनाया जाता है, भाद्रपद के कृष्ण पक्ष में, आश्विन के शुक्ल पक्ष में, आश्विन के कृष्ण पक्ष में।
पहले तो गणेश चतुर्थी का महीना पता करो, महीना भाद्रपद है तो इन दोनों में से आंसर होगा, महीना आश्विन है तो इन दोनों में से आंसर, फिर शुक्ल पक्ष होगा या कृष्ण पक्ष, जल्दी से जल्दी आंसर दे दोस्तों। तो मैं बता दूं गणेश चतुर्थी भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को मनाया जाता है दोस्तों। गणेश चतुर्थी इस दिन बहुत गणेश जी के मंदिरों पे बहुत मेले भरते हैं। गणेश चतुर्थी का एक विशेष महत्व है हमारे जीवन में। दोस्तों आज आपका ध्यान से देखने के लिए, आंसर देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह आप मेरे इस चैनल पर ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में उपस्थित हो और बने रहे, आपको बहुत अच्छा नॉलेज, क्वालिटी नॉलेज बनेगा। आपको मैं बता दूं कि मैंने इंजीनियर Dev Sir NITian के आगे की वेक्टर क्लासेस इसीलिए जोड़ा है। वेक्टर मतलब सदिश होता है दोस्तों, वेक्टर में क्या होता है, परिमाण भी होता है और दिशा भी होती है। सदिश सही दिशा में आपको परिमाण मतलब क्वालिटी नॉलेज मिलेगा दोस्तों। तो इसलिए मैंने सोच समझ के ये वेक्टर क्लासेस इसका नाम रखा है दोस्तों। तो परिमाण और वेक्टर आपको दोनों मिलेगा। तो आपका बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन। एक बार यहाँ पे आने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद आपका।